खुद को जरा संभाल के रखना यूज करो सैनिटाइजर अपना।
घर के बाहर मास्क लगाना दो मीटर की दूरी बनाना।
वैक्सीन लगवाना कोविन अपनाना।
धत, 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 धत।
धन्यवाद करण। और बताओ कैसे हो?
गुड मॉर्निंग नायर साहब, मैं ठीक हूँ।
करण, मैं आज कोविड वैक्सीन लेने जा रहा हूँ तो सोचा तुमसे मिलता चलूँ।
अच्छा, लेकिन आपको भी तो मेरी तरह कोविड हुआ था ना? तो फिर आपको वैक्सीन की क्या ज़रूरत?
क्यों, तुमने वैक्सीन नहीं लगवाई?
मुझे तो कोविड हुआ था, आप तो जानते ही हैं। उससे तो कुछ नहीं हुआ, न खांसी, न बुखार। नायर साहब, मैंने तो सुना है कि अगर एक इंसान को एक बार कोविड हो जाए तो उस पर इस बीमारी का उतना प्रभाव नहीं पड़ता।
हम्म, तो तुमने मास्क क्यों पहन रखा है?
क्योंकि नायर साहब, आपसे बात करने में मुझे भी तो संक्रमण लग सकता है।
<laughs> अच्छा, चलो ये तो समझे हो, तुम्हें भी संक्रमण लग सकता है अगर तुम बेपरवाह रहे।
नायर साहब, मैंने सोचा नहीं ऐसे। मेरा भाई जो टैक्सी चलाता है, उसको दो बार कोविड हुआ, दोनों बार ही हल्के लक्षण थे। हाँ, लेकिन उसे आइसोलेशन में रखा गया था।
तुम्हारे सुपरवाइजर ने तुम्हें वैक्सीन लगवाने की सलाह नहीं दी?
उन्होंने मेरा नाम लिख तो लिया था, फ़ोन पर मैसेज भी आया था।
तो करण टीका लगवा लो। जब तक सब सुरक्षित नहीं तब तक कोई सुरक्षित नहीं। हमें नहीं पता ये वायरस क्या क्या नए गुल खिलाएगा और कब भयानक रूप ले लेगा।
नायर साहब, मैं आज ही अपने सुपरवाइजर से बात करके अपना रजिस्ट्रेशन कोविन पोर्टल पर करवा लूँगा।
बहुत अच्छे करण, मगर याद रखना कि वैक्सीन की दोनों खुराकों के साथ साथ कोविड उपयुक्त व्यवहारों का पालन करते रहना भी जरूरी है।
यदि आपको कोविड वैक्सीन के प्रति कोई शंका या सवाल हो तो एक शून्य सात पाँच पर बात करें और याद रखें, आवश्यक दस्तावेजों के साथ लाभार्थी अपना पंजीकरण कोविन पोर्टल, आरोग्य सेतु ऐप या नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र पर करा सकते हैं।
टीके की सभी निर्धारित खुराक लें।
टीका पूरी तरह से सुरक्षित है। टीका लेने के बाद कुछ लोगों को हल्का बुखार, सिरदर्द, इंजेक्शन की जगह पर सूजन होना जैसे मामूली विपरीत प्रभाव हो सकते हैं। मास्क पहनना, हाथ धोना, शारीरिक दूरी बनाना और अन्य कोविड उपयुक्त व्यवहारों का पालन करना टीकाकरण के बाद भी जरूरी है। गलत सूचनाएँ न फैलाएँ और न ही उन पर विश्वास करें। न हिचकिचाएँ, टीकाकरण जरूर करवाएँ।
नो हिचकिचाना,
Don't hesitate.
वैक्सीन लगवाना।
Go vaccinate.